आज हम बनाएंगे lasooni methi, जो बनाने में आसान, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और रेस्टोरेंट स्टाइल सब्जी अगर आपको पसंद आती है तो ये सब्जी बहुत ही पसंद आएंगी। और ख़ास उन लोगों के लिए जिसे methi ki sabji पसंद नहीं आती है तो आप इस तरह से बनाकर देखिएगा, सभी को बहुत ही पसंद आएंगी। तो चलिए dhaba style lasuni methi किस तरह से बनाना है वो हम देख लेते हैं। तो एक जोड़ी मेथी हमने ली है, बस हमें पत्ते पत्ते लेना है और खुले पानी में दो से तीन बार इसे अच्छे से धो लेना है, जिससे इस पे की मिट्टी पूरी तरह से निकल जाए। ग्राम से देखें तो तीन सौ ग्राम हमने मेथी ली है। तो मेथी को हम अब कट कर लेते हैं। तो मेथी को हमें धोकर ही कट कर लेना है, कट करने के बाद धोना नहीं है। तो मेथी को हमें बारीक कट कर लेना है। तो देखिए lasuni methi जब ढाबा में बनाई जाती है तब इसी तरह से बारीक कट कर कर इसे फ्राई कर कर मसाले में ऐड किया जाता है, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। और ना ही इसमें काजू पड़ता है और ना ही दूध की मलाई पड़ती है, उसके बावजूद सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अब हमें क्या करना है, मेथी को फ्राई करना है। तो लहसुन के साथ हम मेथी को फ्राई कर लेते हैं। तो जब लहसुन पे हल्का सा कलर चढ़ जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है मेथी को, जिससे मेथी में लहसुन का फ्लेवर अंदर तक उतर जाए। तो देखिए इस तरह से लहसुन हो चुका है। तो अब हम इसमें मेथी ऐड कर देते हैं और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है नमक। तो आधा चम्मच हम नमक ऐड कर देते हैं और मेथी को तेल में हल्का सा पहले फ्राई कर लेते हैं। और दो से तीन बार इस तरह से मेथी को चलाने के बाद जब मेथी इस तरह से दिखाई देती है उस समय हमें लीड रखकर इसे मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए कुक कर लेना है, जिससे मेथी का पानी पूरी तरह से निकल जाए और मेथी भी कुक हो जाए। तो इस तरह से मेथी हो चुकी है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। इस सब्जी को आप इसी तरह से बनाइएगा। तो इस तरह से मेथी को फ्राई करने से मेथी का जो कड़वापन है वो भी कम हो जाता है। और उसी के साथ हम अब सब्जी बना लेते हैं। सब्जी बनाने के लिए हमने तीन बड़े चम्मच तेल ऐड किया है। तेल थोड़ा ज़्यादा जाता है इस सब्जी में। और उसी के साथ दो सूखी लाल मिर्च मैंने ऐड की है और लहसुन की कलियाँ को हमने बिल्कुल बारीक कट कर कर ऐड किया है। आप चाहो तो लहसुन को कूट कर भी ऐड कर सकते हैं, पर ढाबा स्टाइल बनाते समय इसी तरह से लहसुन को बारीक कट कर कर ही ऐड किया जाता है। और जब लहसुन का हल्का सा कलर चढ़े उस समय हमें इसमें ऐड करना है प्याज को। और जब तक कि प्याज भूनता है तब तक हम एक मसाला बना लेते हैं। तो तिल ऐड कर रहे हैं एक बड़ा चम्मच, साथ ही हमने ऐड की है मूंगफली के छिलके उतार कर, मूंगफली को हमने थोड़ा सा भून लिया था और उसके छिलके उतार कर ऐड किया है दो बड़े चम्मच। और एक बड़ा चम्मच हमने दलिया की यूज़ किए हैं। इसे रोस्टेड चना दाल भी कहा जाता है। अगर आप चाहो तो बेसन को भून कर भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको चना दाल नहीं ऐड करना है तो। और साथ ही एक चौथाई कप मैंने पानी ऐड किया है और बस इसे महीन पीस कर रेडी कर लेना है। और इस पेस्ट के लिए हमने जो तिल ऐड की थी वो हमने भून कर ऐड की थी, तो भून कर ही हमें लेना है। और साथ ही प्याज भी कुक होकर रेडी हो चुका है। तो अब हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। तो एक बड़ा कटा हुआ टमाटर मैं इसमें ऐड करे हूँ।
और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है नमक। तो आधा चम्मच हम नमक ऐड कर देते हैं, जिससे टमाटर भी अच्छे से गल जाए। और इस समय हमें गैस की फ्लेम रखना है फुल। फुल फ्लेम पर एक जैसे चलाते हुए टमाटर प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है। lasuni methi क्रीमी सी बनकर रेडी होती है, इसीलिए हमें प्याज को बढ़िया से गलने तक कुक करना होगा। और साथ ही हम सूखे मसाले ऐड कर देते हैं। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देते हैं और साथ ही एक चम्मच हमने ऐड किया है धनिया पाउडर। तो मसालों को तेल में भूनने के बाद हमें इसमें ऐड करना है पानी, क्योंकि जो टमाटर हमने ऐड किया है वो पूरी तरह से सॉफ्ट नहीं हुआ है। तो अब हमें इसमें एक बड़ा चम्मच भरकर इतना पानी ऐड करना होगा। और पानी डालने के बाद गैस की फ्लेम हमें करना है पूरी तरह से लो। लो फ्लेम पर हम टमाटर को अच्छे से गलने तक कुक कर लेते हैं। और जब मसाला इस तरह से अच्छे से गल जाए उस समय हमें इसमें ऐड करना है जो हमने पेस्ट बना कर रखी थी ना, वो हमें ऐड करना है। तो मसाला इस तरह से डालते समय मिक्सी पॉट में बहुत सारा मसाला रह जाता है, इसीलिए हमें थोड़ा सा पानी ऐड कर कर इसमें इस तरह से डाल देना है जिससे पूरा मसाला निकल जाए। और इस मसाले में हमने ऐड किया है रोस्टेड चना दाल, इसीलिए इसमें हल्का सा ये नीचे चिपकता है। तो हमें इसे अच्छे से कुक करना होगा, क्योंकि हमने मूंगफली और तिल ऐड किए हैं। तो हम इसे जितना अच्छे से कुक करते हैं उतना इसमें तेल दिखाई देता है और ये अच्छे से कुक होकर रेडी हो जाता है। तो लीड रखकर हमने पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था और साथ ही गरम मसाला और कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड किया है। तो देखिए मसाला बढ़िया से हो चुका है, इसमें से बहुत ही अच्छे से खुशबू आ रही है। तो अब हमें इसमें ऐड करना है पानी। तो आधा कप के करीब हमें पानी ऐड करना है। पानी हमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि जो मेथी है वो भी हमने कुक कर कर रखी है। तो इस तरह से जब मेथी हम डाल देते हैं तब मसाले को और मेथी को अच्छे से एक साथ हमें कुक करना होता है, जिससे मसाले में मेथी का फ्लेवर आए और मेथी में मसालों का फ्लेवर आए। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इस समय हमने गैस की फ्लेम पूरी तरह से लो ही रखी है और अब हमें सब्जी को बिल्कुल लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए कुक करना होगा, जिससे मसाला भी सही से हो जाता है और सब्जी भी बढ़िया से बनकर रेडी हो जाती है। तो पाँच मिनट के लिए हमने बिल्कुल लो फ्लेम पर कुक कर लिया था। तो आप देख सकते हैं सब्जी बढ़िया से हो चुकी है। इस सब्जी को आप तंदूरी रोटी, पराठा, पूरी, नान किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। आप चावलों के साथ भी परोस सकते हैं, टिफ़िन के लिए बना सकते हैं, बच्चों को भी बहुत ही पसंद आएगी। तो रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से हम मिलेंगे और एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video. आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।